महिला पहलवानों के यौन शोषण के आरोपी भाजपा सांसद बृजभूषण सिंह के बेटे और कैसरगंज से भाजपा प्रत्याशी करण भूषण के काफिले की फॉर्च्यूनर ने Gonda में दो बाइक सवारों को रौंद दिया है। इस हादसे में दोनों युवक की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि सड़क किनारे बैठी एक बुजुर्ग महिला गंभीर रूप से घायल हो गई। यह हादसा बुधवार सुबह करीब 9 बजे Chhatipurwa के पास हुआ, जब भाजपा प्रत्याशी करण भूषण सिंह का काफिला हुजूरपुर जा रहा था। काफिले में शामिल एक फॉर्च्यूनर कार ने ओवरटेक करते हुए नियंत्रण खो दिया और बाइक सवारों को टक्कर मारते हुए बिजली के खंभे से टकरा गई। इसी दौरान कार ने सड़क किनारे बैठी साठ वर्षीय महिला Sita Devi को भी रौंद दिया। इस हादसे में निदुरा गांव के सत्रह वर्षीय Rehan और चौबीस वर्षीय Shahzad Khan की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि Sita Devi गंभीर रूप से घायल हो गई। पुलिस ने शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। अपर पुलिस अधीक्षक पश्चिमी Radheshyam Rai ने बताया कि मृतकों के परिजनों ने शिकायती पत्र दिया है। फॉर्च्यूनर को कब्जे में लेकर ड्राइवर को हिरासत में ले लिया गया है। फॉर्च्यूनर का नंबर यूपी बत्तीस एस डब्ल्यू अठारह सौ है, जो Nandini Education Institute के नाम Registered है। इस संस्थान के प्रबंधक सांसद बृजभूषण सिंह है। हादसे के बाद भी भाजपा प्रत्याशी करण भूषण सिंह का काफिला नहीं रुका और वे आगे बढ़ गए। महिला पहलवानों से यौन शोषण के आरोप में बृजभूषण सिंह का टिकट काट दिया गया था और उनकी जगह भाजपा ने उनके बेटे करण भूषण को टिकट दिया था। बृजभूषण पर कोर्ट में आरोप तय हो चुके हैं। करण भूषण यूपी कुश्ती संघ के अध्यक्ष है और वे भारतीय कुश्ती संघ के उपाध्यक्ष भी रह चुके हैं।